सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको महाशंख वटी के बारे में बताने वाले हैं। महाशंख वटी और शंखवटी ये दो तरह की आती है, दोनों ही बैद्यनाथ की हैं, आप देख सकते हैं। इसमें आप दोनों को ही आपको जो है समझने में आसानी होगी, इसीलिए हमने आपको दोनों ही यहाँ पर दिखाई है। ये दो तरह की आती है, कुछ लोग कंफ्यूज रहते हैं कि शंखवटी और महाशंखवटी एक है या अलग-अलग कैसे है। इसमें दोनों में रेट का भी काफ़ी अंतर होता है। ये जो महाशंखवटी है ये 40 टैबलेट की पैकिंग में उपलब्ध है और ये जो शंखवटी है ये भी 40 टैबलेट की पैकिंग में है। इसका रेट जो है उनहत्तर रुपये है और इसका बावन रुपये है महाशंखवटी का। तो इसमें रेट का काफ़ी अंतर है, ये आप देख सकते हैं। ये महाशंखवटी थोड़ी सस्ती होती है, लेकिन इनका थोड़ा जो इसका फॉर्मूला होता है इसको बनाने के लिए ये थोड़ा अलग होता है। आज मैं आपको महाशंखवटी के बारे में पूरी जानकारी दूंगा और उसके अगले वीडियो में आपको शंखवटी के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आप इसको, आपने रेट इसका देख लिया है, चालीस टैबलेट की पैकिंग में उपलब्ध है और बैद्यनाथ कंपनी की तरफ से ये आता है। इसके अगर इसमें जो कंपोजिशन की बात करें, इसमें कौन-कौन सी औषधियाँ इसमें इस्तेमाल की गई हैं इसको बनाने के लिए, तो ये इस विशेष रूप से इसमें पीपला मूल, चित्रक मूल, किछाल, दंती मूल, शुद्ध पारद, शुद्ध गंधक, पीपल, सज्जी खार, यवक्षार, शुद्ध टंकण, सेंधा नमक, काला नमक, मनियारी नमक, समुद्र नमक, सांभर नमक, काली मिर्च, सौंठ, शुद्ध विष, अजवाइन, हरड़, छोटी, शुद्ध हींग, इमली क्षार, इन सभी औषधियों को जो है एक एक तोला लेकर इसमें शंख भस्म दो तोला मिलाई जाती है। और इन सभी को जो है सबसे पहले पारा और गंधक की कजली बनाकर उसके पश्चात इन सभी दवाइयों का जो ये मैंने अभी बताई हैं उन सभी का इसमें कपड़ छान चूर्ण तैयार करके इसको इसमें मिला दिया जाता है। मिलाने के बाद इसमें मिलाने के जो ये सभी एक जगह मिलकर ये अच्छे तरीके से इसको घुटाई की करते हैं। और घुटाई करने के बाद इसमें जो है मिला जो ये अम्ल होता है, अम्ल वर्ग के जितने भी द्रव्यों के रस या जो क्वाथ होते हैं उनके साथ इसमें जो अम्लता खट्टापन आने तक का इसमें मर्दन किया जाता है। मर्दन करने के बाद इसे इसकी जो है गोली बनाई जाती है दो दो रत्ती की। ये शंखवटी आपकी तैयार हो चुकी है। इसमें दो दो रत्ती की गोलियां बनाकर इसको सुखा कर रख लिया जाता है।
इसका जो अगर मात्रा की और अनुपान की बात करें तो इसको एक एक गोली भोजन के बाद खट्टे अनार के रस के साथ इसको लिया जाता है और नींबू के रस के साथ भी इसको ले सकते हैं। मट्ठा, कांजी, सिरका, मग, गरम जल आदि किसी के साथ भी आप इसको ले सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं इसके गुणों के बारे में, किन किन रोगों में काम करती है। दोस्तों, जो भी आप यहाँ पर देख रहे हैं ये mahashankh vati और शंखवटी, इसमें जो मैं बात कर रहा हूँ mahashankh vati की कर रहा हूँ, इसमें आगे मैं आपको बताऊँगा शंखवटी के बारे में। तो इसमें जो इसके गुणों की बात करें तो ये अजीर्ण वायु को जो है नष्ट करती है। इससे उत्पन्न जितने भी पेट के विकार होते हैं उन सभी में काम करती है। पेट दर्द की बहुत अच्छी दवा है, विशेषकर जो कि वायु के कारण होता है या गैस बनती है, उन सभी में ये काम करती है। इसके परिणाम स्वरूप जो पेट में शूल की तरह दर्द होता है या शूल से चुभते रहते हैं कहीं कहीं पर, तो इस तरह ऐसे रोगों में ये काम करती है। इन सभी रोगों की ये बहुत ही अच्छी औषधि है। इसके अलावा अजीर्ण में बहुत अच्छी ये काम करती है और साथ ही साथ भोजन का जो परिपक्व होने का जो प्रक्रिया होती है और उसमें ये सुधार करती है। जो भोजन का परिपक्व होता है वो बहुत अच्छी तरीके से होता है और ये सभी प्रकार के पेट रोगों को नष्ट करती है। मदाग्नि की समस्त जितनी भी शिकायत होती है उन सब में ये काम करती है और जठराग्नि को प्रदीपित करती है, जिससे कि हमारा जो खाना होता है वो जल्दी हजम होता है और वो ठीक तरीके से हजम होता है। ये भूख को खुलकर लाती है और अधिक गरिष्ठ जो भोजन कभी-कभी हम खा लेते हैं उसको यह पचाने में मदद करती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो भोजन हम स्वाद में या अधिक खा लिया या चाट पकौड़ी इस तरीके की कुछ आइटम खा लिया, भारी गरिष्ठ भोजन खा लिया, तो पेट में भारीपन इस तरीके की बहुत सारी समस्या पैदा हो जाती है। तो अगर आप इसका सेवन करते हैं तो ऐसी समस्याओं से भी बचा जा सकता है। लेकिन आपको थोड़ा अगर आप परहेज करते हैं, परहेज के साथ इसको लेते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। सुपाच्य भोजन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं। वैसे इसको बनाया ही इसलिए गया है क्योंकि अगर आप के ऐसे गरिष्ठ भोजन खाने के बाद अगर आपको कोई भी समस्या हुई है तो उसको यह ठीक कर सके। तो इसके प्रयोग से जो है अचानक होने वाले जो पेट दर्द होते हैं उसमें भी ये काम करती है और ग्रहणी अफारा जैसे रोगों को भी ये नष्ट करती है। ये उत्तम पाचक और अग्नि प्रदीपक रस है। इसको महाशंख वटी के नाम से जाना जाता है। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इससे संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।
अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी आपको देते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।